Hello students, welcome to my channel theory Guru professor RASPREET KAUR here. तो लास्ट वीडियो में हमने क्या डिस्कस करा था? कंटेंट्स ऑफ मेमोरेंडम। तो अब हमने अगर उस कंटेंट्स के अंदर कोई भी चेंजेस करने हैं, ALTERATION OF MEMORANDUM, तो क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाता है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो आपका टॉपिक है ALTERATION OF MEMORANDUM. अब बेसिकली मेमोरेंडम होता क्या है, एक तरह से ये कॉन्स्टिट्यूशन है कंपनी का, तो इसके ऊपर बहुत सारे ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस हैं चेंजेस करने के। तो इसके अंदर ना मेमोरेंडम को चेंज करने के ऊपर बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस हैं। ठीक है, ऑल्ट्रेशन आप सिर्फ तभी कर सकते हो इसके अंदर जब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत आपको नीड है for the efficient and fair working के लिए कि आप ऑल्ट्रेशन किए बिना काम नहीं हो सकता। और मोर ओवर वो जो ऑल्ट्रेशन है वो परमिटेड भी होनी चाहिए, मतलब कि परमिशन मिलेगी तभी आप वो ऑल्ट्रेशन कर सकते हो। तो सबसे पहला क्लॉज हमने किया था नेम क्लॉज। तो अगर आपने अपनी कंपनी का नेम चेंज करना है, अगर आप नेम चेंज करना चाहते हो तो आपको एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा और उसके साथ साथ उसके अंदर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से रिटर्न में परमिशन लेनी पड़ेगी कि क्या हम अपनी कंपनी का नेम चेंज कर सकते हैं कि नहीं। ठीक है, ऑल्दो ये जो परमिशन है वो आपको कन्वर्जन के लिए ज़रूरी नहीं है, मतलब अगर आपने पब्लिक से प्राइवेट में कन्वर्ट होना है या प्राइवेट से पब्लिक में कन्वर्ट होना है तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा, दूसरा पॉइंट होता है इसके अंदर कि हम नेम को चेंज कर सकते हैं with the ordinary resolution also, लेकिन उस केस में कहते अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगेगा कि कंपनी रजिस्टर करी गई है विद the identical name और nearly resemble name with the existing company, कि आपकी कंपनी का नाम किसी और कंपनी के साथ या तो बिल्कुल आइडेंटिकल हो गया या फिर बहुत ज़्यादा रिजेंबल कर रहा है, तो उस केस में ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करके, ठीक है, आप अपने नेम को चेंज कर सकते हो। ठीक है, फिर आता है डायरेक्शन फॉर चेंजिंग नेम की सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे डायरेक्ट करती है कि आप नेम चेंज करो। देखो, मेरी कंपनी आज रजिस्टर हो गई तो विद इन ट्वेल्व मंथ्स, ट्वेल्व मंथ्स के अंदर अंदर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्ट कर सकती है कि ये नेम आइडेंटिकल हो गया या ये नेम रिजेंबल कर रहा है, तो आप अपने नेम को चेंज कर लो। तो within three months of such direction आपको अपना नेम चेंज करना ही पड़ेगा। Company must change its name by passing an ordinary resolution. Clear? अच्छा, अगर डिफॉल्ट हो जाता है कि आप कंप्लाई नहीं करते इसके साथ, तो आपको फाइन लग सकता है rupees one thousand per day till the default continues. जब तक डिफॉल्ट कंटिन्यू रहेगा, जब तक आप अपना नेम चेंज नहीं कर रहे, थाउजेंड रुपीज पर डे आपको पे करना पड़ेगा।
अब कहते हैं defaulting companies prohibiting to change the name. जो कंपनीज ऑलरेडी इन डिफॉल्ट हैं वो अपना नेम चेंज नहीं कर सकती। और डिफॉल्टिंग किस तरह का डिफॉल्ट, जैसे कि उन्होंने रिटर्न फाइल नहीं करी या फिर अपनी बैलेंस शीट उन्होंने सबमिट नहीं करवाई, ठीक है। तो अगर इस, इन दोनों में से कोई भी गलती कंपनी ने की है तो वो कंपनी अपना नेम चेंज नहीं कर सकती। अब नेम चेंज करवाने के बाद होता क्या है, न्यू सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आपको मिलता है, रजिस्ट्रार देता है आरओसी, और उसके अंदर वो नया नेम मेंशन करता है और वो आपको fresh certificate of incorporation issue करता है। अब इसमें देखने वाली बात यह है कि आपका च-, जो नेम है कंपनी का वो तभी चेंज माना जाएगा only on the issue of such certificate. मतलब आपका ये प्रोसीजर तभी कंप्लीट होगा जब आपके हाथ में न्यू सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आ जाएगा। क्लियर हो गया? फिर एट लास्ट आता है कि जो नेम चेंज होने से आपकी राइट्स या फिर ऑब्लिगेशंस चेंज बिल्कुल नहीं होती, it remains same, rights and obligations remain unaffected. Clear हो गया? तो दूसरा हमने किया था चेंज ऑफ REGISTERED OFFICE, मतलब हमने क्लॉज किया था कि REGISTERED OFFICE CLAUSE क्या होता है। अब अगर REGISTERED OFFICE के क्लॉज में आपको कोई चेंज करना है तो उसके अंदर तीन, अ, कंडीशंस हो सकती हैं। या तो हो सकता है कि आपने REGISTERED OFFICE अपना with in the city change करना है, या आपने with in the state change करना है, या आप एक स्टेट से दूसरी स्टेट में चेंज करना चाहते हो। ठीक है, तो सबसे पहले हम करेंगे अगर हमने चेंज करना है विद इन द सिटी, मान लो खन्ना में ही है REGISTERED OFFICE और खन्ना में ही मैं एक जगह से दूसरी जगह with in the city change करना चाहती हूँ, तो क्या होगा? तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा और रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म करना है इस बात के बारे में in e form 18 with in 30 days. ठीक है, आज स्पेशल रेजोल्यूशन पास किया तो विद इन 30 डेज रजिस्ट्रार को भी इन्फॉर्म करना है। और अगर नॉन कंप्लायंस होता है इस चीज के साथ कि आपने नोटिस नहीं दिया या आपने रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म नहीं किया, तो company and its every officer सभी को पनिशमेंट हो सकती है और फाइन लग सकता है of rupees 1000 per day but not exceeding rupees 1 lakh. Clear? अब दूसरी सिचुएशन आती है अगर मैंने स्टेट के अंदर ही चेंज करना है, विद इन द स्टेट। ठीक है, तो विद इन द स्टेट में हमें स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा कि मुझे अपनी ही स्टेट में एक जगह से दूसरी जगह पे अपना, अ, REGISTERED OFFICE लेके जाना है, तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। Where the registered office is to be changed outside the local limits of any city, town or village in the same state. Clear हो गया? फिर कहते हैं a notice of such change shall be given to the registrar within 30 days if it comes under the jurisdiction of same ROC. अगर तो jurisdiction क्या होती है, जो एक हद होती है ना, लोकल हद होती है कि ये ही ज्यूरिसडिक्शन के अंदर ही आता है, तो अगर तो सेम ज्यूरिसडिक्शन के अंदर आप लेके जा रहे हो तो विद इन थर्टी डेज आपको रजिस्ट्रार को बताना पड़ेगा। और कंफर्मेशन बाय रीजनल डायरेक्टर्स बहुत ज़रूरी है, जो रीजनल डायरेक्टर्स हैं उनकी कंफर्मेशन भी ज़रूरी है। कब ज़रूरी है? अगर आपने एक ज्यूरिसडिक्शन से दूसरी ज्यूरिसडिक्शन में शिफ्ट करना है, मतलब ये एरिया इस आरओसी के अंदर आता है लेकिन आपने इस एरिया से जहां पे अपने REGISTERED OFFICE को सिचुएट करना है वो एरिया किसी और आरओसी के अंदर आता है, तो आरओसी चेंज हो गया ना, रजिस्ट्रार चेंज हो गया, तो इस केस में आपको रीजनल डायरेक्टर्स की कंफर्मेशन जरूरी है, ठीक है, तभी ये चीज पॉसिबल होगी। मतलब अगर तो लिमिट्स सेम है आरओसी की तो स्पेशल रेजोल्यूशन से काम चल जाएगा। अगर आप एक ज्यूरिसडिक्शन की लिमिट से किसी और रजिस्ट्रार की ज्यूरिसडिक्शन के अंदर शिफ्ट कर रहे हो तो आपको रीजनल डायरेक्टर्स की कंफर्मेशन जरूरी है, ठीक है। तीसरा हमारे पास आता है change from one state to another. अगर मैं एक स्टेट से दूसरी स्टेट में चेंज करना चाहती हूँ तो सेक्शन थर्टीन हमें क्या कहता है, company may alter the provisions of its memorandum by taking the following steps. कौन से स्टेप? सबसे पहले उसे स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा और उसी स्पेशल रेजोल्यूशन की कॉपी उसे सबमिट करवानी है with the registrar within thirty days. फिर अगर एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जाना है तो कंफर्मेशन बाय सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत जरूरी है, ठीक है। Under rule thirty of the companies incorporation rules two thousand fourteen हमें एप्लीकेशन फिल करनी पड़ेगी for approval of the central government. किस फॉर्म में? आईएनसी ट्वेंटी थ्री के अंदर एप्लीकेशन आपने दे दी, ठीक है, along with the prescribed fee भी आपको पे करनी पड़ेगी। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट सिक्सटी डेज में अपना फैसला आपको सुना देगी कि उसने अप्रूव किया कि डिस्पोज कर दिया। सिक्सटी डेज के अंदर अंदर आपको पता चल जाएगा। तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट आपको परमिट करती है कि आप एक स्टेट से दूसरी स्टेट में अपना REGISTERED OFFICE लेके जा सकते हो तो आप उसको चेंज कर सकते हो। और लास्ट पे आता है कि अगर, अगर मैं इंडिया से बाहर जाना चाहूँ फिर कि मतलब मेरा REGISTERED OFFICE इंडिया में है तो क्या मैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री में चेंज कर सकती हूँ? That is not at all possible. Clear? फिर हमारे पास थर्ड आता है क्लॉज, OBJECT CLAUSE। अब, अब अगर आपने OBJECT CLAUSE में कोई चेंजेस करने हैं तो ये तो बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती हैं और लिमिटेशंस होती हैं इसके ऊपर। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्टिव के ऊपर बेस्ड होती है कोई कंपनी की हम ये ऑब्जेक्टिव लेके चल रहे हैं, तो उसी ऑब्जेक्टिव के बेस पे लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया, तो लेटर ऑन आप ये नहीं कह सकते कि मैं अपना ऑब्जेक्टिव चेंज करना चाहती हूँ, ठीक है। इसके और अगर आप चेंज करना चाहते हो तो बहुत रिस्ट्रिक्शंस एंड लिमिटेशंस होती हैं which are intended to protect the interest of shareholder and creditors. तो इसीलिए रिस्ट्रिक्शन होती हैं ताकि शेयर होल्डर और क्रेडिटर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके।
अब देखो जो कंपनी है दो तरह की होती है, एक होती है जिसने प्रॉस्पेक्टस इशू किया है और दूसरी होती है जिसने प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं किया है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि जिसने प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं किया है वो कंपनी तो अपना ऑब्जेक्ट चेंज कर सकती है by passing a special resolution, लेकिन वो कंपनी जिसने प्रॉस्पेक्टस इशू किया है, हम प्रॉस्पेक्टस क्यों इशू करते हैं? ताकि हम पब्लिक से पैसा रेज कर सकें, ठीक है, शेयर्स पब्लिकली उनको दे सकें। तो देखो आप अपनी कंपनी के शेयर्स लोगों को दे रहे हो और उनसे आपने पैसा ले लिया, और उन्होंने पैसा आपको क्यों दिया? Based on certain object of your company ना। तो लेटर ऑन आप ये नहीं कह सकते can not change its object for which it raised money from public, वैसे तो चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन इसके अंदर अगर आप चेंज करना चाहते हो, जो कंपनी प्रॉस्पेक्टस इशू करती है, तो उसे पोस्टल बैलेट के थ्रू स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, unless a special resolution through postal ballot is passed. Postal ballot क्या होता है? ये एक सिस्टम ऑफ वोटिंग है जिसके थ्रू, जिसके अंदर पोस्ट के थ्रू वोटिंग मंगवाई जाती है, ठीक है। तो उसको मतलब बहुत लंबा चौड़ा प्रोसीजर है, वैसे तो वो चेंज नहीं कर सकती अपना ऑब्जेक्ट, लेकिन करना चाहती है तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा थ्रू पोस्टल बैलेट। क्लियर। फिर आता है चेंज ऑफ liability clause. अब लायबिलिटी दो तरह की होती है, एक होती है लिमिटेड, एक होती है अनलिमिटेड, ठीक है। अगर लिमिटेड कंपनी की बात करूं तो वो ऑल्टर नहीं कर सकती in order to make the liability unlimited. Already limited है तो वो चेंज नहीं कर सकती कि मैं लायबिलिटी अनलिमिटेड कर रही हूं without the consent of the members. तो अगर मेंबर्स एग्री करते हैं और उनका कंसेंट है कि हाँ कोई बात नहीं, आप हमारी लिमिटेड लायबिलिटी को अनलिमिटेड में कन्वर्ट कर दो, तो ये पॉसिबिलिटी है, ठीक है। लेकिन अपनी मर्जी से कोई भी OALTERATION वो नहीं कर सकती कंपनी, वो बिल्कुल वॉइड मानी जाएगी जो कि मेंबर्स की लायबिलिटी को इंक्रीज कर दे। कोई भी ऐसी ALTERATION without the consent of the members void मानी जाएगी जो कि मेंबर्स की लायबिलिटी को अननेसेसरी इंक्रीज कर दे, ठीक है। On the other hand unlimited company, तो इसके अंदर सेक्शन 18 कहता है कि इजीली एक अनलिमिटेड कंपनी अपने आप को लिमिटेड कंपनी में चेंज कर सकती है, ठीक है। लेकिन ये जो OALTERATION है ये आपको रजिस्ट्रार को बतानी पड़ेगी और रजिस्ट्रार क्या करेगा, पिछली रजिस्ट्रेशन कैंसिल करके आपको बिल्कुल न्यू, बिल्कुल फ्रेश रजिस्ट्रेशन करके देगा as if it were the first registration of the company. Clear. Fifth हमारे पास आता है चेंज ऑफ कैपिटल क्लॉज। हो जाती हैं ऐसी मिस्टेक्स कभी-कभी, ये लास्ट पे आएगा विच एवर इज लेस, उसको भी इग्नोर करो, स्टार्टिंग से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। चेंज ऑफ कैपिटल क्लॉज, ठीक है। देखो सेक्शन 61 डील करता है ऑल्ट्रेशन ऑफ शेयर कैपिटल के साथ और सेक्शन 62 डील करता है इंक्रीज इन शेयर कैपिटल के साथ। क्लियर है।
तो कहते हैं जो लिमिटेड कंपनी होती है वो अपनी CAPITAL CLAUSE को ऑल्टर कर सकती है, लेकिन within the provisions of its article. जो रूल्स एंड रेगुलेशंस, जो चीज़ें उसने आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखी हैं उससे बाहर जाके वो ALTERATION नहीं कर सकती, ठीक है। और वो ALTERATION कैसे कर सकती है? By an ordinary resolution in the general meeting. Change in description of share is not an ALTERATION. मान लो मैंने 100 का शेयर इशू करा, 100 का, ठीक है, लेटर ऑन मैंने नेक्स्ट टाइम उसकी वैल्यू रख दी 90 या 80, तो ये जो डिस्क्रिप्शन में चेंज आ रहा है ना कि 100 का शेयर अब हमने 80 का इशू कर दिया, ये ALTERATION नहीं होती, this is not an ALTERATION, ठीक है। But in case of reduction of share capital, अगर वो शेयर कैपिटल को रिड्यूस करना चाहती है मार्केट से, तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, स्पेशल रेजोल्यूशन इज नेसेसरी, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ पॉइंट्स आते हैं कि अगर उसने CAPITAL CLAUSE में चेंजेस लेके आने हैं तो उसको आरओसी के साथ क्या-क्या फाइल करना पड़ेगा, सेक्शन 64। तो सबसे पहले तो उसे 30 डेज के अंदर अंदर नोटिस देना पड़ेगा कि मैंने ये ALTERATION करी है। Within 30 days give notice to the ROC specifying the alterations, ठीक है। अपॉन सच नोटिस आरओसी क्या करेगा, registrar shall record, record those alterations, और उसके अकॉर्डिंगली अगर एमओए में, that is memorandum of association, या एओए में, that is article of association, इनमें अगर कोई भी चेंज करना है, रिक्वायर्ड ALTERATIONS है, तो रजिस्ट्रार उनके अंदर चेंजेस करेगा, ठीक है। अगर कंपनी नोटिस नहीं देती आरओसी को, डिफॉल्ट करती है, तो कंपनी और हर एक ऑफिसर को फाइन लगेगा up to rupees 1000 per day till the default continues और rupees 5 lakh whichever is less. तो इन दोनों में से जो भी अमाउंट लेस होगी वो कंपनी को पे करनी पड़ेगी एज फाइन। तो ये था हमारा सारा topic ALTERATIONS OF MEMORANDUM। Hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप COMMENT बॉक्स में लिख दीजिएगा। So thank you so much for watching, have a nice day. जुड़े रहिए इसी तरह से हमारे चैनल THEORY GURU के साथ, which is providing best confined theory notes of commerce. Thank you.